जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पे मैं Avadhesh Bhadauria आप सभी का स्वागत करता हूँ। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के लिए मैं एक वीडियो लेक्चर सीरीज लेकर आया हूँ। ठीक है दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का डॉक्यूमेंट काफी बड़ा डॉक्यूमेंट है, कुल 108 पन्ने हैं इसमें, इसलिए इसको मैं एक लेक्चर में कंप्लीट नहीं करा सकता। इसके लिए मैंने इसके 5 लेक्चर आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। पहला लेक्चर ये है, बाकी के 4 लेक्चर की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी मैं बताऊँगा कि बाकी किस तरीके से मैं कौन-कौन से लेक्चर में क्या-क्या बताऊँगा आपको। सबसे पहले मैं बता दूँ कि ये लेक्चर सीरीज किन लोगों के लिए है, यानी हमारी टारगेट ऑडियंस क्या है। तो सबसे पहले वो सारे स्टूडेंट जो हमसे टेट एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है, C, C TET, MP TET, UP TET exam के लिए पढ़ रहे हैं, उन सभी के लिए। हालाँकि आपका जो आगामी टेट एग्जाम है उसके दृष्टिकोण से ये महत्व, इतना एग्जाम के पर्पज से महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन चूँकि आपकी एमपी टेट और सी टेट ये परीक्षा केवल एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, भर्ती परीक्षा नहीं है, तो अगर कोई सेकंड स्टेट होती, स्टेज होती है इसमें, तो उसके लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगी। दूसरा, जो लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, उनके एग्जाम के दृष्टिकोण से राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 महत्वपूर्ण है। तीसरा, वो लोग जो केवल राष्ट्रीय शिक्षा नीति को जानना और समझना चाहते हैं सही रूप में, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे न्यूज आर्टिकल ऐसे हैं जहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लेकर भ्रम फैलाए जा रहे हैं, या तो बहुत ज्यादा तारीफ कर दी जा रही है या फिर बहुत ज्यादा बुराई कर दी जा रही है, क्योंकि वो पॉलिटिकली कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस रहते हैं। तो उन सभी चीजों को भ्रम से दूर करने के लिए मैं ये लेक्चर सीरीज लेके आया हूँ। तो चलो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार की वेबसाइट से आप ये PDF Download कर सकते हैं। अगर वहाँ से Download करने में कोई दिक्कत है तो हमारे ऐप पर, हमारा जो ऐप है TAPOBHOOMI Classes नाम से Android App, वहाँ पर भी आपको ये PDF मिल जाएगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको विषय वस्तु बता दूँ कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कोई भी किताब होती है, ऐसे ही एक किताब टाइप का है ये, तो इसकी भी एक विषय वस्तु दी गई है। पहले परिचय दिया गया है, 5 नंबर पेज से चालू होगा, 10 नंबर पेज तक चलेगा। ठीक है, फिर स्कूल शिक्षा भाग 1 दिया गया है, स्कूल शिक्षा, उसमें ये पॉइंट दिए गए हैं, दो दो पन्ने के पॉइंट की प्रारंभिक बाल देखभाल वगैरह वगैरह, ये सब पॉइंट दिए गए हैं। ठीक है, ये पहले लेक्चर में, वीडियो लेक्चर फर्स्ट में मैं परिचय कंप्लीट कराऊँगा, वीडियो लेक्चर बीएल फर्स्ट में। फिर मैं स्कूल शिक्षा भाग 1 है, ये वीडियो लेक्चर 2 में करवाऊँगा। ठीक है, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से जो टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये स्कूल शिक्षा वाला लेक्चर बहुत महत्वपूर्ण है, और ये पहला वाला जो परिचय वाला ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, अब आता है उच्चतर शिक्षा। उच्चतर शिक्षा हम तीसरे लेक्चर में कंप्लीट कराएँगे, वीडियो लेक्चर 3 में। जो टीईटी वाले, एमपी टेट वाले वो बोर हो जाएँ अगर 2 लेक्चर में, तो ये तीसरा वाला लेक्चर वो छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, और फिर ये चौथे लेक्चर में मैं कराऊंगा अन्य विचारणीय मुद्दे, अन्य विचारणीय मुद्दे मैं चौथे लेक्चर में कराऊंगा। और ये जो चौथा लेक्चर है आ, हमारा, ये आपके टेट एग्जाम वालों के लिए फिर से महत्वपूर्ण हो जाता है, इसको नहीं छोड़ सकते। और ये पांचवा है क्रियान्वयन की रणनीति, ये हमारा वीडियो लेक्चर फाइव है, ये टेट एग्जाम वाले फिर से छोड़ सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं अगर बोर हो रहे हो तो। अदरवाइज मैं तो आपसे ये सजेस्ट करूंगा कि आप इन सबको पूरा देखना। साथ ही साथ एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता दूं कि नवंबर 2018 की बात है, मैंने, सर टॉम ने और सत्यन सर ने, तीन लोगों ने मिलकर एक डॉक्यूमेंट, एक प्रेजेंटेशन, ग्रामीण शिक्षा को किस तरीके से डिजिटलाइज किया जाए, कैसे वहां तक गुणवत्तापूर्वक शिक्षा पहुंचाई जाए, इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार को एक आइडिया कंपटीशन था, उसमें हमने अपनी प्रविष्टि दी थी। और वहां पर जो शैक्षणिक कार्यक्रम से संबंधित प्रविष्टियां थी उनमें वो उसको सर्वश्रेष्ठ माना गया था, जिसकी वजह से हमको काफी मंचों पर उसको प्रस्तुत करने का भी मौका मिला और वो आज इस शिक्षा नीति में परिलक्षित दिख रही हैं। बहुत सारे पॉइंट उसके यहाँ पर दिख रहे हैं, तो मेरे लिहाज से आप लोगों के लिए मैं एक उचित व्यक्ति हो सकता हूं इस शिक्षा नीति के बारे में डिस्कस करने के लिए। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले परिचय। देखिए काफी भ्रामक जो न्यूज आर्टिकल आ रहे हैं उसका केवल एक रीजन है कि लोगों ने परिचय नहीं पढ़ा और डायरेक्ट भाग एक, भाग दो, भाग तीन पे जो पॉइंट लिखे उन पॉइंटों पे पहुंच गए और जो तथ्य परक जो है, जो फैक्ट वाली चीजें हैं, फैक्ट वाली चीजों पे डायरेक्ट उन्होंने आर्टिकल बना दिए जहां से चीजें सही तरीके से नहीं पहुंच पाई है। तो जो भी टेट की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, वो लोग फैक्ट पे बिल्कुल नहीं चाहिए। और जिनको सही ज्ञान लेना है वो पहले परिचय को समझिए। जैसे कोई भी है, कोई भी व्यक्ति अपनी, जैसे कोई डायरेक्टर अपनी पिक्चर बनाता है तो उसका मन में एक थॉट होता है कि आखिरकार वो इस पिक्चर से क्या देना चाहता है। वो एंटरटेनमेंट, लोगों का मनोरंजन करना उसका मूल उद्देश्य है, या किसी एक विषय के बारे में बताना मूल उद्देश्य है, या फिर किन चीजों के बारे में बताना उसका मूल उद्देश्य है। तो एक मूल उद्देश्य होता है। ऐसे ही ये हमारा एक डॉक्यूमेंट है, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति बहुत बड़ी शिक्षा, ये एक पूरी बड़ी एक व्यवस्था है, व्यवस्था में परिवर्तन है। तो इसका उद्देश्य क्या है? आखिरकार जिन लोगों ने ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लेके आए हैं, इनका क्या एजेंडा है, ये चाहते क्या हैं, इनका उद्देश्य क्या है? इसलिए ये पूरा परिचय करा रहे हैं कि हम ये ये करना चाहते हैं, ये ये करना चाहते हैं, ऐसा वैसा। फिर उसके लिए फैक्ट फैक्टों के तहत और कैसे कैसे करेंगे, कैसे क्रियान्वयन करेंगे, ये आगे की पूरी यहाँ पे नीचे रणनीति दी जाएगी उनकी। तो पहले हम देखते हैं परिचय। परिचय आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। तो देखो यहाँ पर जो क्या है, मैं हर एक पैराग्राफ के बारे में आपको सरल भाषा में बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर दिया है सबसे युवा जनसंख्या वाला देश भारत है, ठीक है, और वो सबसे युवा जनसंख्या वाला देश भारत है। और हम हमेशा करते आते हैं कि जनसंख्या बढ़ रही है, जनसंख्या हमारे लिए एक तरीके से अभिशाप है। लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जैसे जापान आपान जैसे देश जहां पर जनसंख्या कम है और वो जनसंख्या कम होने की वजह से परेशान है, उनके पास ह्यूमन रिसोर्सेस नहीं है। हमारे पास इतना सारा ह्यूमन रिसोर्सेस है लेकिन हम उसको अच्छी तरीके से तैयार नहीं कर पा रहे। अगर हम इतने सारे ह्यूमन रिसोर्स को अच्छी तरीके से तैयार कर लेंगे तो हम विश्व गुरु बन जाएंगे, ठीक है।
हम पूरी दुनिया पर, दुनिया को सिखा पाएंगे और पूरी दुनिया में हमारा बोलबाला होगा। ठीक है, तो इसी उद्देश्य के साथ कि मतलब अगर हम अच्छी शिक्षा बच्चों को दे देंगे, अच्छी शिक्षा हम आज के बच्चों को दे देंगे तो वो एक अच्छे नागरिक बनेंगे, अच्छे नागरिक बनेंगे, तर्कपूर्वक सोचा करेंगे और भी काफी चीजें वो काफी अच्छा अच्छा काम करेंगे। ठीक है, हमारी सर्विसेज बढ़ेंगी, बहुत सारी चीजें बढ़ेंगी और वो देश के सभी संसाधनों का अच्छे तरीके से प्रयोग कर पाएंगे। तो जो बढ़ती हुई जनसंख्या वो हमारे लिए वरदान साबित हो जाएगी अगर हम उनको अच्छी तरीके से शिक्षा दे पाए। शिक्षा का मतलब केवल आज के दिमाग में, आपके दिमाग में ये पड़ता है कि हम पढ़ा लिखा दें, केवल वैसा ही शिक्षा नहीं, ये शिक्षा बहुत ही अलग आयामों की रहेगी जिसको आप पूरी शिक्षा नीति पढ़ते हुए समझ पाएंगे। ठीक है, तो अच्छी शिक्षा मिले, अच्छे नागरिक बने ताकि वो देश के समस्त संसाधनों का उचित प्रयोग कर पाए और मानव सभ्यता को नया आयाम दे पाए। मानव सभ्यता को नया आयाम देने की बात मैं क्यों कह रहा हूं, वो इसलिए कह रहा हूं कि इस डॉक्यूमेंट में कुछ जो अलग है वो ये है कि नैतिकता की बात बहुत की गई है। नैतिकता के साथ साथ हम आध्यात्म की भी बात कर रहे हैं और साथ ही साथ हम संवेदनशीलता और करुणा की भी बात करेंगे आगे कि ये वाले गुण भी बच्चों के अंदर पैदा करने, केवल इंटेलिजेंट ही नहीं बनाना है, उनको संवेदनशील भी बनाना है। ठीक है, इसको बहुत जोर से जोर दिया गया इन चीजों पे। तो चलिए अब मैं बताऊं कि ये जो है नीति ये किस एजेंडे के तहत लाई गई है। तो 2015 में भारत सरकार ने सतत विकास एजेंडा 2030 के लिए लाए थे। 2030 का सतत विकास एजेंडा कि कैसे हम सतत विकास करते रहें, तो उसमें क्या था कि शिक्षा विकास का एजेंडा भी था। तो उसी एजेंडा को प्राप्त करने के लिए नई शिक्षा नीति लाई गई। वहां पर उन्होंने बोला था कि सभी के लिए हमको समावेशी, समावेशी शिक्षा सारे टेट एग्जाम वाले जानते होंगे, ठीक है, कि समावेशी यानी सभी को एक साथ शिक्षा देना है, हर प्रकार के बच्चे को। ठीक है, अगर कोई गूंगा बहरा या फिर कैसा भी बच्चा है, मतलब दिव्यांग बच्चा है या फिर कोई स्पेशल एबिलिटीज वाला बच्चा है, तो उन सबको एक साथ एक कक्षा में हम समावेशित कर कर और ऐसी शिक्षा दे रहे हैं जिसमें हर आयाम का आ, वो हो, मतलब हम हर तरीके के, केवल रटाई वाली शिक्षा या फिर गणित या विज्ञान का ही अध्ययन नहीं करा रहे हैं, हम एक आ, वैश्व एक व्यापक तरीके की शिक्षा दे रहे हैं, उसको समावेशी शिक्षा कहते हैं। समावेशी और समान गुणवत्ता, समान गुणवत्ता पे विशेष जोर दिया गया है कि होता क्या है कि कईयों कईयों जगह तो प्राइवेट स्कूल है, वहां पर तो बहुत अच्छी अच्छी शिक्षा मिल रही है, बहुत अच्छे अच्छे संसाधन मिल रहे हैं, लेकिन बहुत से ऐसे ऐसे स्कूल हैं जहां पर स्कूल की बिल्डिंग ही नहीं है, पेड़ के नीचे बैठ के पढ़ रहे हैं, अच्छे टीचर नहीं है, टीचर आ नहीं रहे हैं, ऐसी चीजें। तो समान गुणवत्ता कैसे बच्चों तक पहुंचे, शिक्षा सुनिश्चित की जाए और जीवन पर्यंत शिक्षा के अवसर। जैसे मान के चलिए मैंने आज शिक्षा छोड़ दी किसी कारणवश, तो फिर मैं बाद में जब मेरे पास सारी चीजें संसाधन उपलब्ध हो जाएं तो मैं शिक्षा प्राप्त करना चाहूं, उस समय भी मैं शिक्षा प्राप्त कर लूं, इसके लिए चीजें आसान हो जाएं। तो जीवन पर्यंत शिक्षा के अवसरों को बढ़ावा दिए जाने के लक्ष्य के साथ ये एजेंडा था, तो उसी के लिए ये हमारी जो पॉलिसी लाई गई है।
अब हम यहाँ पर चलिए आगे बढ़ते हैं अगले इस पूरे उस पे। ये वाला जो हमारा है ना, ये वाला पैराग्राफ, इस पैराग्राफ के बारे में मैं आपको बता दूं क्या है। जो जो बातें मैं मोटा माटी बता रहा हूं आप बस अपने दिमाग में रख लेना है कि अच्छा ऐसा ऐसा है, ऐसा ऐसा है। तो बस कुछ इसके लिए अभी फिलहाल नोट्स वगैरह बनाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप नोट्स पे जाएंगे तो आपके दिमाग से चीजें निकल जाएंगी, ठीक है। मोटा माटी ये वाला ये बता रहा है कि जैसे बहुत सारा काम अब ऐसा हो गया है कि जो अकुशल श्रम करते थे, जो मजदूरी करते थे लोग, उनका काम खत्म होता जा रहा है, क्योंकि मशीनें आ गई हैं, बिग डेटा, जैसे किसी को डेटा एनालिसिस ही करना था, बिग डेटा कंप्यूटर ही आपका एनालिसिस कर देते हैं, बाद में फिर वो उससे निष्कर्ष निकाल लेते हैं, वही पूरा सब कुछ अकाउंटिंग अकाउंटिंग सब कर लेते हैं, ठीक है। मशीन लर्निंग, बहुत सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, इन सब चीजों की वजह से जो अकुशल श्रम है वो आपका खत्म हो रहा है, उसके लिए जगह खत्म होती जा रही है। तो अब आदमी काम करेगा तो कहाँ करेगा, तो वो कुशल श्रम में काम करना पड़ेगा उसको, ठीक है। और उसको कुशल श्रम में काम करना पड़ेगा, डेटा साइंस में, कंप्यूटर साइंस में, गणित के क्षेत्र में, आ, कला के क्षेत्र में, इन सब चीजों में, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, मानविकी, आर्ट्स, इनके क्षेत्र में उसको काम करना पड़ेगा। और काम तभी कर पाएगा जब उसके पास क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी, ठीक है। साथ ही साथ जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो नए नए हमको रास्ते खोजने पड़ेंगे, ठीक है, ऊर्जा के, तो इन सब चीजों में हमको काम करना पड़ेगा। तो कुशल श्रम के लिए शिक्षा अच्छी होनी चाहिए, तभी हम कुशल श्रमिक पैदा कर पाएंगे, ठीक है। तो एक तो ये बात बताई है कि ये नई शिक्षा नीति की जरूरत क्यों है, क्योंकि अब ऐसा ऐसी दिक्कत आ रही है तो आप कैसे करेंगे। जैसे अभी कुछ दिन पहले हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक वो किया था, क्या कहते हैं, स्किल, स्किल और रीस्किल और अप स्किल की बात कही थी, और ये बिल्कुल सही बात। उन्होंने ये भी बोला था कि आजकल इतनी जल्दी से परिवर्तन हो रहे हैं चीजों में, इतनी तेज परिवर्तन हो रहे हैं कि बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री भी फेल हो जा रही है उनके हिसाब से, परिवर्तनों के हिसाब से, चेंजेस के हिसाब से काम करने में। तो यही चीज यहाँ पर दी गई है कि रोजगार, नौकरी और वैश्विक पारिस्थितिकी में तीव्र गति से, वैश्विक यानी जो ग्लोबल इकोसिस्टम है, मतलब जो भी चीजें अपने आसपास होती हैं उनमें बहुत फास्ट तरीके से चेंजेस आ रहे हैं। इसलिए बच्चे को जो कुछ सिखाया जा रहा है उसे तो वो सीखे ही, साथ ही वो सतत सीखते रहने की कला भी सीखे। जैसे मान के चलो मेरे को कॉलेज में कुछ सिखा दिया गया, अब मैं नया नहीं सीख पा रहा हूं, लेकिन आज के जमाने में मार्केट में उस चीज की वैल्यू ही नहीं रह, रह जाती, कोई नई टेक्नोलॉजी आ जाती है, तो मेरे अंदर ऐसी चीज होनी चाहिए कि मैं खुद से सतत सीखते रहने की मेरे अंदर कला हो, तो मुझे पता है कि कल को ये चीज होने वाली है तो मैं आज ये सीख लूं, ये चीज सीख लूं, ऐसा करना चाहता हूं। उस वो कैसे होगा वो आगे की चीजों में बताया जाएगा, लेकिन उनका जो लक्ष्य उद्देश्य है वो ऐसा करना चाहते हैं, ठीक है। विषय वस्तु को बढ़ाने की जगह इस बात पर अधिक जोर देने की जरूरत है कि जो बच्चे हैं हमारे वो समस्या समाधान यानी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएं और तार्किक और रचनात्मक रूप से सोचना सीखें। यानी कोई भी प्रॉब्लम आती है उसका सॉल्यूशन निकाल पाएं, कुछ अपना सॉल्यूशन निकाल पाएं, क्रिएटिविटी दिखा पाएं और ये प्रॉब्लम क्यों है, क्या है, इस तरीके से तार्किक रूप से सोच पाएं। साथ ही साथ जो अलग अलग विषय होते हैं उनके बीच के अंतर संबंध को भी समझ पाएं, क्योंकि देखो अगर कोई भी बंदा हो वो टेक्नोलॉजी का काम जानता है, टेक्नोलॉजी का काम जानता है, जैसे मान के चलो किसी को प्रोग्रामिंग आती है, प्रोग्रामिंग आती है, वो एप्लीकेशन बना सकता है, वो वेबसाइट डिजाइन कर सकता है और भी चीजें सॉफ्टवेयर बना सकता है। लेकिन उसको ये भी पता होना चाहिए कि टीचर्स, जैसे एक टीचर को एक सॉफ्टवेयर बनवाना है, ठीक है, तो उसको टीचर्स के बारे में भी पता होना चाहिए कि पढ़ाने की कला क्या होती है, लोग वह कैसे पढ़ते हैं, क्या होता है, तब तो वो उनके लिए एक अच्छा सॉफ्टवेयर बना पाएगा पहले से ही, या फिर उनकी चीजों को वो समझ पाए। तो अंतर संबंध भी बनाने बहुत जरूरी है। और ये शिक्षार्थी केंद्रित होनी चाहिए शिक्षण प्रक्रिया, यानी कि जो बच्चा है उस वो सेंटर में होना चाहिए टीचिंग की प्रोसेस में। ये पहले भी हर एक में, हर एक शिक्षा नीति में ऐसा रहता ही है, सारे पेडागॉजिकल चीजें हैं, जिज्ञासा, खोज, अनुवाद वगैरह, ये सारी चीजें बिल्कुल सेम है, इसमें कुछ अलग नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा और कुछ जोड़ने की कोशिश हुई है यहाँ पे कि शिक्षा से चरित्र निर्माण होना चाहिए, शिक्षार्थियों में नैतिकता, तार्किकता, करुणा और संवेदनशीलता। करुणा एक नया जोड़ा गया है, करुणा और संवेदनशीलता विकसित करनी चाहिए। अभी तक संवेदनशीलता की बात जो थी वो टीचर तक सीमित रहती थी कि टीचर संवेदनशील हो, टीचर संवेदनशील हो, लेकिन अब संवेदनशीलता और करुणा का भाव जो है वो विद्यार्थी तक पहुंचाना है, ठीक है। और ऐसा ही नहीं है कि बस ऐसा ही है, और उसको रोजगार के लिए भी सक्षम बनाना है। ऐसा नहीं कि अभी तक क्या था कि बीए कर लिया तो आपके पास बहुत कम ऑप्शन है आर्ट के फील्ड में, लेकिन आर्ट के फील्ड में भी रोजगार बनाने हैं, इनको अंतर संबंधित करना है दूसरे फील्ड के साथ, हर फील्ड में रोजगार बनाना है, यानी बेरोजगारी कम हो, ठीक है। ठीक है, अभी आगे हम पढ़ेंगे तो देखेंगे कि हर किसी को किसी ना किसी एक चीज में तो महारत होनी चाहिए, मतलब एक चीज तो उसको सीखी सीखना चाहिए ही कैसे भी करके, जिससे कि वो कभी भी उसको लाइफ में कोई भी दिक्कत हो तो वो उस चीज के माध्यम से रोजगार हासिल करे। उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे आगे दूसरे तीसरे लेक्चर में। सीखने के परिणामों की वर्तमान स्थिति और जो आवश्यक है, देखो क्या बोला जा रहा है, वो ये कह रहे हैं कि आजकल सीखा कैसे जाता है, मेन सीखने पर जोर दिया जा रहा है कि बच्चे जो सीखते हैं अपने अंदर से ही सीखते हैं, वो किस तरीके से सीख रहे हैं उन चीजों पर ध्यान दिया जाए, और जो भी सही चीजें नहीं है उनकी खाई को प्रारंभ, उनकी खाई को वो भरा जाए, ये वाली चीजें हैं। और सभी लोगों को सबसे अच्छी हाईएस्ट क्वालिटी मिले, इक्विटी यानी समानता मिले, ठीक है, सारा सिस्टम एक जैसा हो, ठीक है, अखंडता लाई जाए और वो इस सुधारों के जरिए पाटा जाए, ये सारी चीजें दी गई हैं। साथ ही साथ बोला गया है कि हमारा जो मूल उद्देश्य, हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि 2040 तक यानी अगले 20 साल में भारत की ऐसी शिक्षा प्रणाली होनी चाहिए कि वो किसी से भी पीछे नहीं रहे दुनिया में, ठीक है। और साथ ही साथ सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि से संबंध रखने वाले शिक्षार्थियों को समान रूप से सर्वोच्च गुणवत्ता की शिक्षा उपलब्ध हो, यानी कि कोई भी हो, किसी भी प्रकार के समाज से आ रहा है, चाहे वो गांव से आ रहा है, चाहे वो शहर से आ रहा है, चाहे वो देहात से आ रहा है, सबको सर्वोच्च गुणवत्ता की शिक्षा प्राप्त हो, सबको सर्वोच्च गुणवत्ता की, चाहे वो किसी भी आर्थिक पृष्ठभूमि से आ रहा है, गरीब है, अमीर है, सबको बेस्ट से बेस्ट एजुकेशन मिले 2040 तक, ऐसा माहौल बना देना है, ठीक है। तो धीमे धीमे ही हो पाएगा और इसका इंप्लीमेंटेशन कितने अच्छे से होता है, और जो भावी शिक्षक गण हैं, जो लोग ये लेक्चर देख रहे हैं, वो लोग इसके लिए कितने एक्साइटेड हैं, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। बहुत से लोग तो क्या है यही सोच रहे हैं कि सर अब इंटरव्यू होगा क्या, सर अब ये होगा कि नहीं, डर रहे हैं। तो अगर आप डरते हो तो टीचर मत बनो यार, कोई और धंधा देख लो, क्योंकि आप बर्बाद कर दोगे लोगों को। आप ही डरोगे तो फिर और कौन क्या क्या रहेगा, ठीक है। तो अब देखते हैं अगले पॉइंट पे। तो इसमें बताया गया है कि ये जो शिक्षा नीति है 21वीं सदी की पहली शिक्षा नीति है। वास्तव में 21वीं सदी की पहली शिक्षा नीति है। 2005 में तो थोड़ा बहुत ही सुधार हुआ था, है कि नहीं, तो मॉडिफाई हुई थी थोड़ी बहुत, तो ये 21वीं सदी की पहली शिक्षा नीति है। और इसका लक्ष्य देश के विकास के लिए अनिवार्य आवश्यकताओं को पूरा करना, कि देश का विकास हो उसके लिए हमको ह्यूमन रिसोर्स चाहिए अच्छा, तो उस वो जो अनिवार्यता है उसको पूरा करना है। साथ ही साथ ये भी कह रहे हैं कि जो भारत की परंपरा है और सांस्कृतिक मूल्य हैं उनके हिसाब से ही करेंगे हम, ऐसे नहीं कि बिल्कुल हम हो जाएं और बिल्कुल रोजगार के ही लिए पड़े हैं, हैं और टेक्नोलॉजी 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 पे ही काम कर रहे हैं, ठीक है, या फिर पाश्चात्य शिक्षा को ही ला रहे हैं। हमारी भी शिक्षाएं, जैसे कि हमारी शिक्षाएं उनके बारे में भी ये देखो नीचे वाले पैराग्राफ में दिया है कि ये है कि हम सारी चीजें टेक्निकल चीजें भी सीखें और साथ ही साथ में हम ये भी सीखें कि नैतिक, सामाजिक, भावनात्मक स्तर का भी विकास हो हमारा, ठीक है। बुनियादी गणित वगैरह इनका तो विकास हो ही रहा है, साथ ही साथ नैतिक, सामाजिक और भावनात्मक स्तर पर भी हमारा विकास हो। और साथ ही साथ ये बोला गया है कि जो प्राचीन और सनातन भारतीय ज्ञान और विचार की समृद्ध परंपरा है, ठीक है, एक प्राचीन ज्ञान भी था हमारा जहां पर ज्ञान, प्रज्ञा और सत्य की खोज के आधार पर हम करते थे काम, है कि नहीं, कि पहले ज्ञान दिया जाता था, फिर प्रज्ञा की बात आती थी कि लोग बाग अपने दिमाग में ही, अपने अंदर ही ज्ञान का सृजन कर सकते थे और चीजों के बारे में समझ सकते थे, उसको प्रज्ञा कहा जाता था, ठीक है। प्रज्ञा के माध्यम से लोग बाग एक दूसरे से बात कर लेते थे, दूर से कम्युनिकेशन तक कर लेते थे, तो ये प्रज्ञा एक नेक्स्ट लेवल था। फिर लास्ट में सत्य की खोज हुआ करती थी। तो यानी ज्ञान केवल ऐसा नहीं था कि जिससे आपका जीवन आसान हो जाए बस, जबकि इसके माध्यम से हम आत्ममुक्ति तक, आत्मज्ञान तक और मुक्ति के तरफ जाते थे। तो ऐसी हमारी परंपरा थी, तो उसी परंपरा को के बारे में भी रिसर्च करना है, ठीक है। इस परंपरा को भी छोड़ना नहीं है, इसको लेके जाना है, इसको आगे तक बढ़ा के जाना है। ये मुझे बहुत अच्छी बात लगी, ठीक है।
तो यहाँ पर ये सारी चीजें दी गई हैं कि ये ये जो नाम दिए गए ना, ये नाम टेट एग्जाम वालों के लिए थोड़े महत्वपूर्ण हो जाएंगे कि सुश्रुत ने क्या लिखा, आर्यभट्ट का क्या काम था, ये क्योंकि ये नाम उन्होंने डायरेक्टली दे दिए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें उन्होंने यहाँ पे दी हैं। तो नेक्स्ट जो है पैराग्राफ, अब वो ये कह रहे हैं कि जो बुनियादी बदलाव हैं उनके केंद्र में शिक्षक होने चाहिए। यानी भैया देखो, ये मैं हमेशा बोलता आया हूँ, पेडागॉजी आपको पढ़ाई है कि teacher is a hero, teacher आपका एक हीरो होता है और वो तो रहेगा ही यार, वो तो ये जो बदलाव हो रहे हैं, बदलाव करेगा कौन? टीचर। अगर अच्छे टीचर नहीं होंगे पूरी शिक्षा नीति धरी की धरी रह जाएंगी, सब ये जो भी जो भी सिस्टम रहेंगे उनको बेवकूफ बनाते रहेंगे टीचर। क्योंकि अगर आ, लेकिन अगर डेडिकेटेड टीचर होंगे तो डेडिकेटेड टीचर होंगे तो आप ये यकीन मान के चलिए वो सारी चीजें इंप्लीमेंट कर देंगे, ठीक है। तो शिक्षा की जो नई नीति को निश्चित तौर पर क्या है, ये क्या बोल रहे हैं कि जो टीचर होते हैं ना उनको अभी क्या है, टीचरों की इतनी वो नहीं है, वैल्यू नहीं है, ठीक है, आ, क्योंकि वो अच्छे से पढ़ा नहीं पाते या फिर कुछ भी। अब इतना अच्छा तरीके से सारी चीजें करेंगे तो टीचर की वैल्यू बढ़ेगी और उनके ही फीस ही, उनका जो वेतन है वो भी बढ़ाने की बात है, आगे देखेंगे तो वो भी बढ़ाया जाएगा, ठीक है। क्योंकि उनको सम्मान कब मिलेगा, आप उनको कम तनख्वाह दोगे तो वो बेचारे वैसे भी सम्माननीय स्थिति में नहीं रह पाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ ये काफी चीजें बताई गई हैं कि और शिक्षा नीति को हर स्तर पर शिक्षण के पेशे में सबसे होनहार लोगों का चयन करने में सहायता करनी होगी, कि हम ऐसी शिक्षा नीति इंप्लीमेंट करेंगे कि जो जो टीचिंग में आना चाहते हैं वो बहुत होनहार लोग हों, बहुत इंटेलिजेंट हो, ऐसा नहीं है बहुत होनहार हो, बहुत रचनात्मक हो, ठीक है, जो समझ पाए कि इतने इतने तरीके के लोग हो सकते हैं, जो लोगों को पढ़ पाए, जो जिनकी मतलब आप समझ सकते हैं क्या कहना चाह रहा हूं मैं, ठीक है। उनकी आजीविका, सम्मान, देखो आजीविका की बात कर रहे हैं यानी कि आपका वेतन वेतन अच्छा करेंगे, सम्मान, मान मर्यादा, स्वायत्तता, यानी कि ये नहीं है कि मतलब आप पे कोई प्रेशर डाला, आपको ऐसे ही ऐसे काम करना है, ऐसे ही ऐसे करना है, आप अपने लिहाज से चीजों को बदल सकते हैं, आप हीरो हैं, मैं सीधी सीधी बात कहूं तो, ठीक है। ये ऐसा करना पड़ेगा, शिक्षा नीति में ऐसा कुछ करेंगे अपन, आगे दिया होगा किस तरीके से करेंगे। साथ ही तंत्र में गुणवत्ता नियंत्रण और जवाबदेही की बुनियादी प्रक्रियाएं भी स्थापित करनी होंगी, कि ये नहीं कि मतलब तुम लोगों को इतना दे दें टीचरों को और गुणवत्ता नियंत्रण भी कराएंगे, क्वालिटी कंट्रोल भी होगा और आपकी जवाबदेही भी रहेगी। तो इसके लिए भी कुछ सिस्टम्स बनाए जाएंगे जो आपको मॉनिटर करेंगे, ठीक है। तो ये था टीचरों को लेकर, और बहुत ही पॉजिटिव बात कही है यहाँ पर उन्होंने टीचरों को लेकर कि आपको पेमेंट भी अच्छा मिलेगा। अभी एक जो मंत्री थे उनने तो ये बोला कि अब आईएएस से ज्यादा कठिन हो जाएगा, तो उनने थोड़ा बत्ती दे दी, ठीक है।
ऐसा कुछ नहीं है, बहुत सारे टीचर्स चाहिए पड़ेंगे, ठीक है, और इतने सारे लोग इतने सारे लोग आईएएस जितना कठिन एग्जाम थोड़ी निकाल पाएंगे। लेकिन बस यही कहना चाहते हैं कि जो केवल रट के और ऐसे लोग आ जाते हैं टीचिंग के फील्ड में जिनको लगता है कि टीचिंग का एग्जाम सिंपल है, एग्जाम निकालो, बीएड डीएड कर लो और आ जाओ, तो ऐसे लोग ना आए, जबकि पैशनेट जो हों टीचिंग के लिए वो लोग आए, ठीक है। बीएड डीएड के भी नए रूल निकालें तो उनके बारे में भी हम आगे चर्चा करेंगे, जो आपका तीसरा लेक्चर होगा शायद, हाँ तीसरे लेक्चर में चर्चा करेंगे, ठीक है। नई शिक्षा नीति को सभी विद्यार्थियों के लिए, चाहे उनका निवास स्थान कहीं भी हो, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा व्यवस्था उपलब्ध करानी होगी, ठीक है। इस कार्य में ऐतिहासिक रूप से हाशिए पर रह रहे समुदायों, वंचित और अल्प प्रतिनिधित्व वाले समूहों पर विशेष ध्यान दिए जाने की जरूरत है। शिक्षा बराबरी सुनिश्चित करने का बड़ा माध्यम है, इसके द्वारा समाज में समानता, समावेशन वगैरह वगैरह होता है। तो देखो ये क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि कोई भी कहीं पे भी रहता है, उन्होंने कहा वो वो पहाड़ी इलाका है, वहां तक हम कैसे मतलब एजुकेशन पहुंचाएं, क्या कैसे वहां तक हम इसको स्कूल बनवाएं, तो वो सारी चीजें वो व्यवस्था करेंगे। ये ऐसा लक्ष्य लेके चल रहे हैं कि हमको हर जगह पहुंचना है। देखो इस ये अगर सरकार ये चीज कह रही है तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि जैसे सरकार जैसे रोड बनाना चाहती है कहीं पे, तो वो क्या है, प्राथमिकता देती है कि जहां पर 500 की आबादी है पहले उस पे बनाएंगे, फिर 250 की आबादी पे बनाएंगे, इस तरीके से। तो ऐसे ही सरकार का कहना, ये अगर सरकार ने बोला है इसका मतलब है सरकार हर जगह बनाएगी, ठीक है, यानी कि उसकी प्राथमिकता में हर चीजें होंगी, बस प्राथमिकता में वरीयता का क्रम अलग अलग हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि यहाँ पर अभी हम बना ही नहीं रहे, 2040 तक वो इस तरीके से काम करना चाहते हैं, ठीक है। कोई भी समुदाय वंचित ना रह जाए, सबके लिए फ्री एजुकेशन हो, ठीक है। और देखिए वही वाली बात कि इन सभी बातों का नीति में समावेशन, भारत की समृद्ध विविधता, संस्कृति के प्रति सम्मान रखते हुए और देश के मतलब भारत की समृद्ध विविधता, संस्कृति, इनका सम्मान रखना है और भारत की जो विविधता है उसको भी बनाना है, इसीलिए क्या लोकल लैंग्वेज और इन चीजों की भी बात की गई है। अब यहाँ पर देखिए पिछली नीतियों के बारे में बोला गया है कि पिछली नीतियों और इस नीति में क्या फर्क है। अब यहाँ पर आ जाते हैं इस नीति के आधार सिद्धांत, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। मतलब पहला तो यही बोला गया है जो अभी तक मैं बता रहा था कि करुणा, सहानुभूति, साहस, लचीलापन, ये सारी चीजें होनी चाहिए। कोई भी नया काम करने के लिए साहस होना चाहिए, लचीलापन ये होना चाहिए, चलो ये हो गया अब हम ये कर लेते हैं, ये हो गया तो हम ये कर लेते हैं, ऐसा नहीं कि स्ट्रिक्टली एक ही चीज पर रहना है हमको, ठीक है। कि अब इंजीनियरिंग कर ली है तो अब इंजीनियरिंग के ही फील्ड में हमको घुसना है, चाहे हमको वो समझ में आ रही हो चाहे नहीं आ रही हो, उसी फील्ड में जॉब करना है, उसी फील्ड में लाइफ काटना है। तो ये लचीलापन है कि नहीं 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 ऐसा नहीं है, आप फर्स्ट ईयर में ऐसे कुछ प्रावधान है, फर्स्ट ईयर में छोड़ के चले जाओ आपको कुछ ना कुछ उसका सर्टिफिकेशन मिल जाएगा, सेकंड ईयर में छोड़ के चले जाओ तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा, ऐसी ऐसी चीजें हैं, ये लचीलापन लाया गया है। फिर आप दूसरी फील्ड में जा सकते हो, वहां से कुछ कर सकते हो, ये सारी चीजें, कल्पना शक्ति, नैतिक मूल्य, ये सब चीजें, ठीक है।
अब यहाँ पर हम देखेंगे, बोल रहे हैं कि ये मूलभूत सिद्धांत जो बड़े स्तर पर शिक्षा प्रणाली और व्यक्तिगत संस्थानों दोनों का मार्गदर्शन करेंगे। अब ये बता रहे हैं कि जो ये ये सिद्धांत है हमारे, ये ये सिद्धांत वो दे रहे हैं, ये पॉइंट दिए ना काले काले में मोटे मोटे में, वो ये कह रहे हैं कि जो भी शिक्षा संस्थान है ना वो इनको पढ़ें और जो भी टीचर है वो इनको पढ़ें, क्योंकि इसी तरीके का हमको काम करना है। जैसे हर बच्चे की विशिष्ट क्षमताओं की स्वीकृति देनी है हमको, पहचान करना, उनके विकास के लिए प्रयास करना। जैसे कोई बच्चा क्रिकेट खेलना पसंद करता है तो हम उसको समझें कि हाँ ये बच्चा क्रिकेट में जा सकता है, हम पहचान करेंगे और उसके विकास के लिए काम करेंगे और स्वीकृति देंगे। सबसे पहले ये नहीं करेंगे कि अरे क्रिकेट से क्या होगा, गणित पढ़ो, इंग्लिश पढ़ो, ये सब पे नहीं करेंगे, हम उसकी विशिष्ट क्षमताओं की स्वीकृति देंगे। दूसरा है बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान को सर्वाधिक प्राथमिकता देना। देखो कुछ भी हो जाए, तार्किकता आपकी गणित से ही आती है। संख्या ज्ञान का मतलब ये नहीं है कि उसको गिनती आ गई, पहाड़े आ गए, वो उसका इंप्लीमेंटेशन कर पा रहा है कि नहीं वास्तविक जीवन में, उसको संख्या ज्ञान कहते हैं। जैसा कि मैं आपको पेडागॉजिकल चीजों में समझाता रहता हूँ, वो वाली चीज है। तो बुनियादी साक्षरता, बुनियादी साक्षरता यानी कि ग्रेड तीन तक के बच्चों को ऐसा उन्होंने फिर बोला है 2025 तक तो हमको पूरा सबको ये चीज तो करा ही देनी है, ठीक है। तो लचीलापन, लचीलापन यही है कि तो सिखाने सीखने के तौर तरीके, कार्यक्रमों को चुनने की क्षमता हो कि मतलब इस तरीके से नहीं पढ़ पा रहा तो बच्चा दूसरे तरीके से पढ़े, तीसरे तरीके से पढ़े। ये नहीं कि आप उसको फो, फोर्स करो कि नहीं नहीं ऐसा ही है, ऐसा ही है, ऐसा ही करना है आपको, ठीक है। तो ये चीजें ना हो और अपनी प्रतिभा और रुचियों के हिसाब से जीवन का रास्ता चुन सके। ये नहीं जैसे अपने टाइम पे हुआ करता था, सब लोग कोटा भाग रहे हैं तो सब लोगों को इंजीनियरिंग बनना है, सबको आईआईटी दिखाई दे रही है, है कि नहीं। तो वो लचीलापन होना चाहिए कि नहीं ये वाला कोर्स करके ऐसे ऐसे करके ये भी कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं, और कोई भी काम करने के लिए कोर्स करने की जरूरत भी ना पड़े, ऐसा लचीलापन, इस लेवल का लचीलापन होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब ये वाला पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है, कला और विज्ञान के बीच, पाठ्यक्रम और पाठ्येतर गतिविधियों के बीच, व्यवसायिक और शैक्षणिक धाराओं के बीच, इनके बीच कोई स्पष्ट अलगाव ना हो। इस पॉइंट को समझना बहुत जरूरी है। देखो मैं अभी समझाऊं इसको। देखिए इस पॉइंट का मतलब है कि जैसे कला और विज्ञान के बीच, ठीक है, जैसे कि मतलब लोग बाग साइंस को अलग समझते हैं, आर्ट को अलग समझते हैं, लेकिन इनके बीच में भी बहुत संबंध है। जब आप रोजगार के क्षेत्र में आते हैं ना, तो कला और साइंस और सभी सब्जेक्ट के बीच में रोजगार में आपको नौकरी या फिर आप कोई भी नया उद्यम करते हैं ना, आप कोई भी नया व्यवसाय करते हैं, तो उसमें ऐसा नहीं है कि एक ही फील्ड हो, हर फील्ड से जुड़ाव होता है, तभी वह व्यवसाय आप सफल बना पाते हो, है कि नहीं। तो हर एक चीजों से जुड़ाव आपको पता होना चाहिए। साथ ही साथ ऊंच नीच की भी भावना नहीं होनी चाहिए। जैसे पाठ्यक्रम सिलेबस है और सिलेबस और जो पाठ्येतर गतिविधियां यानी जो बाहरी गतिविधियां एक्टिविटी है, उसका सिलेबस से डायरेक्ट रिलेशन समझ में आए बच्चों को, अच्छा ये ये है, उससे कुछ सीखें, है कि नहीं। जैसे संख्या ज्ञान कराना है तो हम बच्चों को बता दें कि आप जाओ और अपने गांव में पता करके आओ, फलाने जो है आपके वो दूध बेचने जाते हैं तो उनको कितना लाभ होता है, कितने का पड़ता है, क्या चीज़ है, तो वो सब चीज़ों की कैलकुलेशन करेगा, उसका संख्या ज्ञान बढ़ेगा, ठीक है। तो ये पाठ्येतर गतिविधियां पाठ्यक्रम से रिलेट होनी चाहिए। व्यवसायिक और शैक्षणिक धाराएं एक जैसी होनी चाहिए कि देखिए अभी होता क्या है कि आप अगर इंजीनियरिंग कॉलेजेस में देखेंगे या फिर किसी भी कॉलेज में देखेंगे, बीए बीएससी वाले कॉलेज में भी देखेंगे, कहीं पे भी देखेंगे कि देखो मार्केट अलग मांग रहा है आपसे, आपको नौकरी के लिए वो मांग रहा है कि आपको ना कम से कम कुछ भी आना चाहिए, जैसे आपको एमएस ऑफिस बहुत अच्छे से आना चाहिए, नौकरी में आपका मांग रहा है, लेकिन आपके पाठ्यक्रम में ये चीजें नहीं है, है कि नहीं। एक सिंपल नौकरी के लिए मैं बता दूं, जैसे मान के चलिए किसी को पता है कि वीडियो एडिटिंग का बहुत आजकल वो है, लेकिन वीडियो एडिटिंग कहीं सिखाई नहीं जाती आपके कहीं पे भी किसी भी उस जगह। तो ये सब चीजें व्यवसायिक और शैक्षणिक धाराएं आपस में एक दूसरे से मिली होनी चाहिए, ठीक है। जैसे पाठ्यक्रम भी हमारा बहुत पुराना हो गया है इंजीनियरिंग कॉलेज या फिर वगैरह वगैरह का, तो वहां से जो व्यवसायिक चीजें हैं वो एक दूसरे से रिलेट नहीं हो पाती, तो इनमें कोई अलगाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अगला पॉइंट है सभी ज्ञान की एकता अखंडता को सुनिश्चित करने के लिए एक बहुविषयक दुनिया के लिए विज्ञान, यानी कि जो संस्थान बने ना, संस्थान स्पेशलाइज ना होके बहुविषयक संस्थान बने, बहुविषयक डिसिप्लिनरी, हमारी मल्टी डिसिप्लिनरी रहे, समग्र शिक्षा का विकास होगा इससे। समग्र शिक्षा मतलब शिक्षा का मतलब ये नहीं है कि हर किसी को विशेषज्ञ ही होना है, हर किसी को एक ही उस पे जाना है और पीएचडी ही करना है, नहीं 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 नहीं, ठीक है। एक जनरल इंफॉर्मेशन, एक जनरल जानकारी ये सभी के सभी को होनी चाहिए। जैसे कि इन सभी के बीच में जैसे सामाजिक बोला है, सामाजिक विज्ञान, कला, मानविकी और खेल के बीच में एक बहुविषयक वो होना चाहिए, सभी आपस में मिल जाएं, हमको सबकी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, हमकी हमको सबकी नॉलेज होनी चाहिए। और संस्थान भी हमारे ऐसे होने चाहिए, ठीक है, कि जहां पर खेल का भी एक अलग डिपार्टमेंट है, फलानी चीज का एक अलग है, आर्ट का एक अलग है, इसका एक अलग है, इसका एक अलग है, और आपस में मिलके काम कर रहे हैं। क्लस्टर वाला प्रोग्राम बन रहा है, जैसा क्लस्टर वाला डी यूनिवर्सिटी में आप देखते हैं तो वहां पर भी चीजें ऐसी हैं, तो उसी तरीके का, ठीक है, ऐसा होना चाहिए। 2040 तक ऐसे संस्थान हम खड़े करेंगे, मतलब ये उनका सोच है, सोच है जो अब इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट अपन करेंगे, ठीक है। अवधारणात्मक समझ पर जोर, रट्टा रट्टा वाली पद्धति नहीं, केवल परीक्षा के लिए पढ़ाई नहीं, परीक्षा के लिए नहीं, सतत मूल्यांकन करते रहना है और उसकी जो कंसेप्ट पे जोर देना है हमको, ठीक है। क्रिएटिविटी और लॉजिकल थिंकिंग को और नवाचार यानी कि नई नई चीजों को करना, यानी इनोवेशन करने को प्रोत्साहित करना है, बच्चों को इन चीजों के लिए प्रोत्साहित करना है, डांटना नहीं है, ठीक है। नैतिकता, मानवीय और संवैधानिक मूल्य, ये सारी चीजें, संवैधानिक चीजें भी जरूरी हैं कि हमारा संविधान हमसे क्या कहता है, मानवीय मूल्य भी जरूरी है, करुणा वगैरह, और नैतिकता भी जरूरी है। तो इन सब चीजों की बात, बहुभाषिकता और अध्ययन अध्यापन के कार्य में भाषा की शक्ति को प्रोत्साहन। देखिए, मैं भी जब पढ़ाता हूँ तो मैंने एक चीज देखी है कि भाषा का ज्ञान लोगों को बहुत कम है, जो लिखा हुआ है वो उसको सही अर्थों में समझ नहीं पाते, ठीक है। इवन ये चीजें बहुत देखने को मिलती हैं कि सवाल को करने में मेन दिक्कत भाषा की शक्ति को लेकर होती है। तो बहुभाषिकता पर ध्यान देना है कि बच्चे ज्यादा से ज्यादा भाषा सीखें, ठीक है, क्योंकि इनसे भी एक रिसर्च है कि इनसे भी काफी दिमाग की तार्किकता और मतलब क्षमताएं बढ़ती हैं। और भाषा की शक्ति को प्रोत्साहन, भाषा को अच्छे से समझें। जीवन कौशल, जीवन कौशल यानी लाइफ स्किल्स देखें, ये एक नई चीज, नई चीज का ये तो अभी भी है लेकिन उतने अच्छे तरीके से आपके पाठ्यक्रम का हिस्सा नहीं है, ठीक है। आपसी संवाद, सहयोग, सामूहिक कार्य, लचीलापन, ये सारी चीजें जीवन कौशल को समझें, ठीक है। लचीलापन इन केस की किसी ने किसी कोई डांट दिया आपको और आप एकदम अकड़ में आके और भाग दिए, ये वो कर दिए, तो वहां पे लचीलापन चीज सीखना है चीजों के बारे में, ठीक है। सीखने के लिए सतत मूल्यांकन पर जोर। सतत मूल्यांकन के बारे में आप सब लोग जानते ही हैं कि सतत मूल्यांकन पर जोर देना, परीक्षा प्रणाली को हटाना है, इसीलिए क्या है ना, बोर्ड परीक्षा टेंथ की हटा दी जा रही है, ठीक है। क्यों? क्योंकि मतलब क्या होता है कि लोग बाग आप तो जानते नहीं है, गांव में ये स्थिति है कि बोर्ड का ऐसा हल्ला मचा है और ट्यूशनबाजी का ऐसा हल्ला बचा है कि आप लोग समझ नहीं सकते कि अगर कोई बच्चा टेंथ बोर्ड है तो वो नाइन्थ पढ़ता ही नहीं है, क्योंकि नाइन्थ अगर वो पढ़ रहा होगा तो घर वालों के पास इतना बजट व्यवस्था नहीं है कि वो नाइन्थ के लिए ट्यूशन लगाएं, क्योंकि नाइन्थ में तो वो वैसे ही पास हो जाएंगे। उनको लगता है कि टेंथ में पास कराना है तो टेंथ के लिए पढ़ाया जाए। तो वहां पर भी टीचर एक माहौल बना लिए कि टेंथ टेंथ में टेंथ को पास कराने के लिए हम नाइन्थ में भी टेंथ का ही सिलेबस पढ़ाएंगे और टेंथ में भी टेंथ का ही पढ़ाएंगे, तो हम दो साल टेंथ पढ़ाएंगे, इस तरीके से वो पास हो जाएगा। तो वो पूरा उसके बेस की ऐसी तैसी कर देते हैं। तो ये बोर्ड परीक्षा इनका जो हुआ है, ये सारी चीजें खत्म होनी चाहिए और ये फैस फेल पास वाला सिस्टम ही खत्म हो जाना चाहिए मेरे हिसाब से। धीमे धीमे आगे बढ़ेंगे। तो ये कोचिंग संस्कृति को ही बढ़ावा देते हैं। कोचिंग संस्कृति को क्यों गिराना चाहती है सरकार? इसलिए गिराना चाहती है, कोई भी शिक्षाविद होगा वो कोचिंग संस्कृति को इसलिए गिराना चाहता है क्योंकि कोचिंग में सारी चीजों का विकास नहीं होता। कोचिंग में कुछ नहीं, आप विद्यालय में जाओगे, स्कूल में जाओगे तो स्कूल में बहुत सारी चीजों का आपका विकास होता है, ठीक है, समग्र विकास होता है। जबकि आप कोचिंग में जाओगे, आप कुछ नहीं, बस गए, एक घंटे पढ़े और लौट आए, और फिर आपने अगर स्कूल और बंद कर दिया तो फिर ये तो और भी बुरी स्थिति हो गई, ठीक है कि नहीं। तो तकनीकी के यथासंभव उपयोग पर जो कि देखो टेक्नोलॉजी बहुत आगे जा रही है और स्कूल अगर वैसे के वैसे ही रह गए तो फिर चीजें अच्छी नहीं बन पाएंगी। तो टेक्निकल टेक्निक जो टेक्नोलॉजी है उसका हमको बहुत ज्यादा उपयोग करना है अच्छे से, ठीक है। और दिव्यांग बच्चों के लिए शिक्षा सुलभ बन पाए, टेक्नोलॉजी का ऐसा प्रयोग किया जाए। भाषा संबंधी बा, बाधाओं को दूर करने में है कि नहीं, कि मतलब कोई किसी की भाषा नहीं समझ पा रहा है तो ये ये टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम इसको कर सकते हैं। अच्छा, ठीक है। अध्ययन अध्यापन कार्य में, ठीक है, सभी पाठ्यक्रम, शिक्षण नीति, विविधता और स्थानीय परिवेश के लिए एक सम्मान, हमेशा ध्यान में रखते हुए कि शिक्षा एक समवर्ती विषय। देखो ये कहीं पर आ, काफी जगह दिया गया, ये इस इसको लेकर काफी कंफ्यूजन हुआ है, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं ये क्या कहना चाह रहा है।
कि सभी पाठ्यक्रम शिक्षण शास्त्र और नीति के स्थानीय संदर्भ की विविधता और स्थानीय प्रवेश के लिए एक सम्मान होना चाहिए। देखिए, बहुत सारे शिक्षाविदों ने भी ये माना है कि अगर बच्चा अपनी मातृभाषा में पढ़ाई करता है शुरुआती, तो उसको क्या है कि वो अवधारणात्मक समझ अच्छी तरीके से कर पाता है। लेकिन अगर उसको शुरू से ही आप सेकंड लैंग्वेज में अवधारणात्मक ज्ञान देना चाहिए तो उसके दिमाग में इतनी आसानी से नहीं जा पाता, कुछ विशेष बच्चे ही ये कर पाते हैं। तो इस वजह से मातृभाषा पर जोर देते हुए तो पांचवी तक और हो सके तो आठवीं तक, ऐसा आगे स्कूली शिक्षा वाले सेकंड लेक्चर में आप देखेंगे वो दिया गया है, ठीक है, कि ये काम करना है। और साथ ही साथ यही बोला गया कि विविधता और स्थानीय प्रवास प्रवेश के लिए एक सम्मान रखना है और हमेशा ये ध्यान में रखते हुए कि शिक्षा एक समवर्ती विषय है। समवर्ती विषय आप लोग जानते हैं कि ये राज्य का भी विषय है, ये केंद्र का भी विषय है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम शिक्षा को एक सेंट्रलाइज कर दे रहे हैं। अभी बहुत चल रहा है इसका क्रिटिसाइज किया जा रहा है इस शिक्षा पॉलिसी को, इस एजुकेशन पॉलिसी को, कि ये सेंट्रलाइज कर रही है चीजों को, ठीक है, जबकि वो उन्होंने अपने उसमें क्लियरली यहीं पर बोल दिया है कि देखिए हम चीजों, देखिए शिक्षा नीति है, ये कॉम्प्लेक्स तो होगी ही होगी, ठीक है, क्योंकि ये कोई एकदम डायरेक्ट मैथ या फिजिक्स नहीं है कि मतलब डायरेक्टली ऐसा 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 होगा तो ऐसा होगा, कॉम्प्लेक्स तो चीजें होंगी। तो उन्हीं को समझाने के लिए उन्होंने पहले ही क्लियरली बोल दिया है कि समवर्ती विषय हम हमेशा ध्यान में रखेंगे कि ये समवर्ती विषय है, यहाँ राज्य भी अपने चीजें लागू करेगा, केंद्र भी लागू करेगा और स्थानीय प्रवेश के लिए एक सम्मान जरूर रहेगा, ठीक है, जरूरी भी है बड़े शिक्षाविदों के माध्यम से भी। सभी शैक्षिक निर्णयों की आधारशिला के रूप में पूर्ण समता और समावेशन होगा, ठीक है, शैक्षिक निर्णयों की आधारशिला में पूर्ण समता और समावेशन। देखिए मतलब यही है कि मतलब एक समता रहेगी, मतलब एक तरीके से जो शैक्षिक निर्णय होंगे जो जो रखे जाएंगे, ठीक है। साथ ही शिक्षा को लोगों की पहुंच और सामर्थ्य के दायरे में रखना है, यह सुनिश्चित करने के लिए कि सभी छात्र शिक्षा प्रणाली में सफलता हासिल कर सकें। देखिए ये चीज बहुत महत्वपूर्ण है, सभी छात्र शिक्षा प्रणाली में सफलता हासिल कर सकें, किसी कोई फैल ना हो भैया जीवन में। बहुत से अभी मैं मैंने फेसबुक पे एक पोस्ट ही करी थी तो वहीं पे ये चीज आने लगी थी कि सर अगर इसी तरीके से किया जाएगा तो सभी लोग पास ही हो जाएंगे, कोई फेल होगा ही नहीं, है कि नहीं। वो सॉरी कि बोर्ड एग्जाम तो कराई जाने चाहिए, क्योंकि बोर्ड एग्जाम से क्या होता है कि ये क्यों ड्रॉ नहीं हो पा रहा। हाँ, तो मैं इस पॉइंट पे था कि सभी छात्र, सभी छात्रों को सफल कराना है, हमको सबको सफलता दिलाना है। यानी कि जो गणित में कमजोर है लेकिन किसी दूसरी चीज में अच्छा है तो उसको उस चीज में सफलता मिल जाए, उसके लिए स्कूलिंग एक बाधा ना रहे कि भैया तुमको यहीं पे रोक दिया गया है हमने, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, अभी इनके बारे में विस्तार पूर्वक भी चर्चा करेंगे हम, ठीक है। स्कूली शिक्षा से उच्चतर शिक्षा का सभी स्तर तालमेल, प्रारंभिक बाल अवस्था वगैरह वगैरह, ये भी आप स्कूली शिक्षा में इसको डिटेल में देखेंगे, ठीक है।
शिक्षकों और संकाय को सीखने की प्रक्रिया का केंद्र मानना, ठीक है। मतलब ये है कि जो टीचर है वो हीरो हैं, सीधी बात यह है जो टीचर हैं वो हीरो हैं, उनकी भर्ती और तैयारी की उत्कृष्ट व्यवस्था होनी चाहिए, ठीक है। निरंतर उन, उन उनकी तैयारी से मतलब है उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए अच्छी, उनकी भर्ती की प्रक्रिया बहुत अच्छी होनी चाहिए, निरंतर व्यवसायिक विकास होना चाहिए, सकारात्मक कार्य वातावरण और सेवा की स्थिति होनी चाहिए कि उनका एटमॉस्फेयर भी, वर्किंग एटमॉस्फेयर अच्छा रहे, ठीक है। शैक्षिक प्रणाली की अखंडता, पारदर्शिता, संसाधन कुशलता, ऑडिट और सार्वजनिक प्रकृति के माध्यम से हल्का लेकिन प्रभावी नियामक ढांचा साथ ही साथ ये ये होना चाहिए। देखो मतलब ये है कि जो शिक्षा प्रणाली है, शिक्षा प्रणाली में क्या है, पारदर्शिता हो, संसाधन होने चाहिए खूब, संसाधनों की कमी ना पड़े, स्कूलों को जो चाहिए वो मिले, ऑडिट भी होना चाहिए, सार्वजनिक रूप से सबको पता भी चलना चाहिए कितना पैसा आया, कितना कहाँ लगा वगैरह वगैरह। हल्का लेकिन प्रभावी नियामक ढांचा होना चाहिए। नियामक ढांचा यानी इन पर भी कंट्रोल करने वाला ढांचा होना चाहिए, हल्का ही होना चाहिए, ऐसा नहीं कि टीचर पर एकदम दबाव बने डाल रहे हैं, लेकिन प्रभावी होना चाहिए। जैसे कि आप गांव में देखते होंगे कि मतलब जो मध्यान्ह भोजन है, बहुत से लोग ऐसे दादागिरी करके आ जाते हैं मध्यान्ह भोजन के टाइम पे टीचरों पे, ठीक है, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए, तो हल्का लेकिन प्रभावी होना चाहिए। और साथ ही साथ में ऑटोनॉमी टीचरों को देना है, और जो इनोवेशन वो कर रहे हैं उसके लिए खुले होने चाहिए द्वार। आउट ऑफ द बॉक्स कोई विचार ला रहा है कि हम ऐसा ऐसा करेंगे, तो उसको भी इंप्लीमेंट करने के लिए उनको ऑटोनॉमी होनी चाहिए, स्वायत्तता होनी चाहिए, यानी वो कर सकते हो, ठीक है। गुणवत्ता पूर्वक शिक्षा और विकास के लिए उत्कृष्ट स्तर का शोध होना चाहिए हमारा, ठीक है। शैक्षिक विशेषज्ञों द्वारा निरंतर अनुसंधान और नियमित मूल्यांकन के आधार पर प्रगति की सतत समीक्षा करती है। जो शैक्षिक विशेषज्ञ हैं, जो शिक्षाविद हैं बड़े बड़े, तो वो क्या है कि वो लगातार तो रिसर्च करते रहें और लगातार देखते रहें कि हमारी ये शिक्षा नीति है ये कितना कारगर हो रही है। और वही मेन पॉइंट, भारतीय जड़ों और गौरव से बंधे रहना, कि भारतीय जड़ों से तो बंध के ही रहना है हमको, भारतीय परंपराओं के बारे में तो जानना ही है। और ये एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है कि शिक्षा एक सार्वजनिक सेवा है, ये एक सार्वजनिक सेवा है, ये चीज बहुत महत्वपूर्ण बोली है कि हाँ, गुणवत्तापूर्वक शिक्षा तक पहुंच को प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार माना जाना चाहिए कि हर बच्चे को मिलनी चाहिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। अभी तक यह थी कि सभी को फ्री शिक्षा मिलनी चाहिए, अब फ्री तो है ही, लेकिन क्वालिटी वाली शिक्षा सभी को मिलनी चाहिए। एक सार्वजनिक सेवा है, सबको करनी है सार्वजनिक सेवा। तो नेक्स्ट पॉइंट है, एक मजबूत जीवंत सार्वजनिक शिक्षा प्रणाली में पर्याप्त निवेश। कि देखो शिक्षा प्रणाली में निवेश यानी पैसा चाहिए यार, उसमें निवेश करे कोई। अगर निवेश का मतलब केवल आर्थिक रूप से ही नहीं है, कोई सामाजिक रूप से भी निवेश कर रहा है, है कि नहीं। जैसे कि मान के चलिए कोई फ्री में पढ़ा ही रहा है या फिर फ्री में नहीं, कोई पैसे लेके भी पढ़ा रहा है, वॉलेंट्री भी पढ़ा रहा है, तो वो भी ठीक है, कोई निवेश कर रहा है मतलब इस शिक्षा प्रणाली में। साथ ही सच्चे परोपकारी निजी और सामुदायिक भागीदारी को प्रोत्साहित और सुविधा करना, यानी कोई अगर दान देना चाहता है तो उसको भी प्रोत्साहित करना, सामुदायिक भागीदारी देना चाहता है तो उसको भी प्रोत्साहित करना, ठीक है। ये अब आते हैं हम इस नीति का विजन क्या है, ये बिल्कुल आखिरी पॉइंट है हमारा इस लेक्चर का। फिर अगले लेक्चर में स्कूल शिक्षा के बारे में हम ध्यान से देखेंगे, ठीक है।
देखो इस नीति का विजन, अब ये पूरा विजन हम पढ़ेंगे, ये विजन आपके लिए महत्वपूर्ण है। इस राष्ट्रीय शिक्षा का विजन भारतीय मूल्यों से विकसित शिक्षा प्रणाली है, भारतीय मूल्यों से विकसित, ठीक है। हम किसी की नकल नहीं करेंगे, ठीक है, और हम किसी से पीछे भी नहीं रहेंगे। भारतीय मूल्यों से विकसित शिक्षा, हमको करुणा भी चाहिए, हमको संवेदनशीलता भी चाहिए, हमको ज्ञान, प्रज्ञा और सत्य तक भी जाना है, जो सभी को उच्चतर गुणवत्ता शिक्षा उपलब्ध करा के कि सबको हाई क्वालिटी की एजुकेशन मिले और भारत को वैश्विक ज्ञान महाशक्ति बनाकर, क्योंकि इतनी बड़ी जनसंख्या है और आप समझ सकते हैं कि हम वैश्विक ज्ञान की महाशक्ति बन सकते हैं, बिल्कुल बनेंगे हम, मैं तो ये बिल्कुल मानता हूं। महाशक्ति बनाकर भारत को एक जीवंत और न्याय संगत ज्ञान समाज में बदलने के लिए प्रत्यक्ष रूप से योगदान करेगी। डायरेक्टली ये काम करेगी कि एक न्याय संगत और जीवंत ज्ञान का समाज बने भारत। नीति में परिकल्पित है कि हमारे संस्थानों की पाठ्यचर्या और शिक्षा विधि छात्रों में अपने मौलिक दायित्वों और संवैधानिक मूल्यों, देश के साथ जुड़ाव और बदलते हुए विश्व में नागरिक की भूमिका और उत्तरदायित्वों की जागरूकता उत्पन्न करे। मतलब जो नीति है, जो ये पॉलिसी है, वो इसके जो हमारे इंस्टीट्यूट हैं उनका करिकुलम ऐसा होना चाहिए, पाठ्यचर्या ऐसी होनी चाहिए और जो पढ़ाने की विधि है वो ऐसी होनी चाहिए कि बच्चे अपने मौलिक दायित्वों को समझें, संवैधानिक मूल्यों को समझें, देश के साथ जुड़ाव महसूस करें और विश्व के हिसाब से एक नागरिक की क्या भूमिका होनी चाहिए, क्या हमारे उत्तरदायित्व होते हैं, इनके बारे में जागरूकता उत्पन्न हो। नीति का विजन भारत छात्रों में भारतीय होने का गर्व न केवल विचार में बल्कि व्यवहार में, बुद्धि में और कार्यों में भी हो। साथ ही साथ ज्ञान, कौशल, मूल्यों और सोच में भी होना चाहिए, जो मानव अधिकारों, स्थायी विकास और जीवन यापन तथा वैश्विक कल्याण के लिए प्रतिबद्ध हो। यानी हमारा वही वसुधैव कुटुंबकम कि हम केवल देश का विकास नहीं करना चाहते, हम पूरे विश्व का विकास करना चाहते हैं, पूरे विश्व, विश्व का कल्याण करना चाहते हैं, ताकि वो सही मायने में वैश्विक नागरिक बन सके। यानी वसुधैव कुटुंबकम, हम ग्लोबल सिटीजन बनने की ओर जाना चाहते हैं। ठीक है, मतलब नेशन, नेशन प्राइड तो हो ही हो कि देश के प्रति गर्व तो हो ही हो, साथ ही साथ हम वैश्विक नागरिक बन सके, पूरी दुनिया के लिए कुछ कर सके। तो ये इस लेक्चर में था, थोड़ा लंबा हो गया काफी चीजें। अभी क्या है कि अभी तो मैं लंबा लंबा आपको क्लियर करा दूंगा, ठीक है, लंबा लंबा चीजें क्या क्या है, बाद में इसका एक शॉर्ट भी कर दूंगा, बिल्कुल शॉर्ट, बिल्कुल पिन टू पॉइंट। तो आप ये जब पूरा एक कहानी मेरे मुंह से सुन चुके होंगे, फिर जब आप पिन टू पॉइंट पढ़ेंगे तो आपको और भी चीजें तुरंत तुरंत वो चीजें ध्यान आएंगी और पिन टू पॉइंट में याद करने के पर्पज से भी चीजें समझ में आएंगी। अभी मेरा मकसद आपको ये नहीं है कि आपको एग्जाम पर्पज के हिसाब से याद करने के लिहाज से बताऊं, मैं आपको एक अच्छा शिक्षक बनने के लिहाज से ये डॉक्यूमेंट सीरीज करवा रहा हूं, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में स्कूली शिक्षा पढ़ेंगे, ये भाग एक है जो हमारा, ठीक है। इसके बारे में ये देखो, ये सब कुछ दिया है कि कैसा क्या है, सब कुछ अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट पे जाएंगे, ठीक है। तो कुल पांच लेक्चर रहेंगे, उन पांचों लेक्चर की नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दी जाएगी। ये पूरी PDF आपको चाहिए तो तपोभूमि का जो हमारा Android App है, वहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज में अभी फ्री अवेलेबल हो जाएगी और साथ ही साथ फ्री स्टडी मटेरियल में भी आपको ये दिखेगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद, जय माता दी।